तो ये जो मेरा मैसेज है, ये उन लोगों के लिए है दुनिया भर में जो लोग मूर्तियों की पूजा करते हैं तरह तरह की ईंट पत्थर की मूर्तियाँ, लक्कड़ की मूर्तियाँ तरह तरह की मूर्तियों की उपासना करते हैं। तो देखिए, विचार कीजिए थोड़ा सा कि अगर कोई मूर्ति वास्तव में ईश्वर की मूर्ति है तो वो सिर्फ़ एक ही शर्त में ईश्वर की मूर्ति हो सकती है, अगर वो सीधा स्वर्ग से ज़मीन पर आई है। यानी कि अगर वो ईश्वर ने खुद ज़मीन पर उतारी है, ये कंफर्म किया है कि ये मेरी मूर्ति है, ये मेरी तस्वीर है, इसमें मेरा प्रतिबिंब है, इसमें मेरी परछाई है और ये वैसी ही है जैसा मैं हूँ, जैसा मैं दिखता हूँ, ये वही गुणों को प्रदर्शित करती है। लेकिन आप जिन मूर्तियों की उपासना कर रहे हो, वो मूर्तियाँ स्वर्ग से तो नहीं उतरी हैं। वो मूर्ति एक ही इंसान के दिमाग से निकली है। इंसान ने ब्रश उठाया, पत्थर का टुकड़ा उठाया, ब्रश के ऊपर पेंटिंग बनाई, जैसा उसका दिल किया, आँखें बड़ी करी, नाक छोटा करा, कान बड़े करे, बाल दिल किया तो बड़े किए, नहीं दिल किया तो छोटे कर दिए, दिल किया तो एक हाथ बनाया, नहीं दिल किया तो दस हाथ बना दिए। ठीक है ना? तो वो जिसकी आप उपासना कर रहे हो ईश्वर की मूर्ति समझकर, वो दरअसल ईश्वर की मूर्ति नहीं है। वो जो है वो इंसान के, किसी इंसान के दिमाग से निकला हुआ एक ईश्वर है। यानी कि आप ईश्वर समझकर उपासना कर रहे हो इंसान की, ठीक है? और आपकी यह उपासना किसी भी तरीके से ईश्वर तक नहीं पहुँच रही है, क्योंकि आपकी मूर्ति ईश्वर को प्रतिबिंबित नहीं करती है। और वैसे भी जिस ईश्वर ने सारी कायनात को बनाया है, अनंत ब्रह्मांड को बनाया है, इतनी विशाल और अद्भुत चीजें बनाई हैं, इंसान के सर के अंदर दिमाग डाला है, सोचने समझने की शक्ति डाली है और चींटी के अंदर भी दिमाग डाला है, उसके लिए आप कैसी मूर्ति बनाओगे? अगर आपको ईश्वर की मूर्ति बनानी है तो वो चींटी से भी छोटी होनी चाहिए और इस सृष्टि की सबसे बड़ी चीज से भी बड़ी होनी चाहिए, ठीक है? लेकिन आप जैसा आपका दिल करता है वैसी मूर्तियाँ बनाते हो और उनको ईश्वर समझ के उनकी उपासना करते हो, तो आपकी जो उपासना है वो उपासना बिल्कुल गलत है और बिल्कुल भी ईश्वर को नहीं जा रही है।